प्रदानमंत्री नरेंदर मोदीने समुद्री सुरक्षा के विशे पर सन्युक त्राट सुरक्षा परिशद की ओर से आयुजित ओपन डिबेट की अध्धक्स्ता की इसके साथ ही नरेंदर मोदी UNHC की और से आयुजित किसी एमबेठक की अगवाई करने वाले भरत के पहले प्रधानमंत्री भी बन गई UNHC की और से आयुजित ओपन डिबेट के अपने अद्धक्स संभोधन में पीम मोदी ने समुंदर को इंटरनेशनल ट्रेड की लाइप लाइप लाइन बताया आईए सुनते हैं उन्होंने अपने भासन में किन मैक पूर्ण मुद्द का उले किया है यह अतनाम के प्रधानमत्री की उप्रस्तिती के लिए भी रदय से आभार वेक्त करता हूँ एक्सेलेंसीज समंदर हमारी साजा दरोर है हमारे समुद्री रास्ते इंटरनेशनल ट्रेड की लाइप लाइप लाइन है और सबसे बड़ी बात यही है कि यह समंदर हमारे प्लैनेट के भविश के लिए बहुत महत्पपूर है लेकिन हमारी इस साजा समुद्री दरोहर को आज कई प्रकार की चुनोतियों का सामना करना पड़ रहा है पाइरेसी और आतंगवाद के लिए समुद्री रास्तों का दुरूपयोग हो रहा है अनेक देशों के बीच मेरिटाइम डिस्प्यूट्स हैं और ट्राइमेट चेंज तथा प्राकूरतिक आपनाय भी मेरिटाइम डोमेन से जुड़े विशह हैं इस व्यापक संदर्व में अपनी साजा सामुद्री दरोहर के सवरक्षन और उप्योग के लिए हमें आपसी समझ और सहयोग का एक फ्रेमबर्ग बनाना चाहिए ऐसा फ्रेमबर्ग कोई भी देश अकेले नहीं बना सकता यह एक साजा प्रेत्न से ही साकार हो सकता है इसी सोच के साथ हम इस महत्वपूर्ण विशह को सुरक्षा परिशत के समख्ष लेकर आए हैं मुझे पुरा विश्वास है कि आज की हाई रेवल चर्चा से विश्व को मेरिटाइम सिकूरूटी के मुद्धे पर मारदर्शन मिलेगा एक्सलेंसी इस मंथन को स्ट्रक्षर देने के लिए मैं आपके समख्ष पांच मुल्भुत सिध्धान रखना चाहूँगा पहला सिध्धान हमें मेरिटाइम ट्रेड में बेरियर्स हटाने चाहिए हम सभी की समुरुद्धी मेरिटाइम ट्रेड के सक्रिय फ्लो पर निर्भर है इसमें आई अर्चन है पूरी बैस्वीक अर्थववस्ता के लिए चुनावती हो सकती है फ्री मेरिटाइम ट्रेड भारत की सभ्यता के साथ अनादी काल से जुड़ा हुआ है हजारों वर्ष पहले सिंदू गाटी सभ्यता का लोथल बंदरगा समुद्री व्यापार से जुड़ा हुआ था प्राचीन समय के स्वतंत्र मेरिटाइम माहोल में ही भगवान बुद्ध का सांती संदेश विश्व में फैल पाया आज के संदर्ब में भारत ने इसी खुले और इंक्लूजिव एथोस के आधार पर सागर सिकूरिटी एंड ग्रोथ फोर आल इन दे रीजिन का वीजन परिभासित किया है इस वीजन के जरिये हम अपने खेत्र में मेरिटाइम सिकूरिटी का एक इंक्लूजिव ढांचा बनाना चाहते हैं यह वीजन एक सेफ, सिक्योर और स्टेबल मेरिटाइम डॉमेन का है फ्री मेरिटाइम ट्रेड के लिए यह भी आवशक है कि हम एक दूसरे के नाविकों के अधिकारों का पुरा सम्मान करें दूसरा सिद्दान्त, मेरिटाइम डिस्प्यूट्स का समाधान, शांतिपूर्ण और अंतरराष्टिय कानून के आधार पर ही होना चाहिए आपसी ट्रस्ट और कान्फिडन्स के लिए यह अति आवशक है इसी माध्यम से हम वैश्विक शान्ती और स्थीरता सुनिश्चित कर सकते हैं भारत ने इसी समझ और मेचुरिटी के साथ अपने पडोसी देश बांगला देश के साथ अपनी मेरिटाइम बाउंडरी को सुल जाया है तीसरा सिधान हमें प्राकृतिक आपदाओं और नोन स्टेट एक्टर्स इनके द्वारा पैदा किये गए मेरिटाइम थ्रेट्स का मिलकर सामना करना चाहिए इस विशे पर छेत्रिय सहयोग बढ़ाने के लिए भारत ने कई कदम दिये हैं साइकलोन, सुनामी और प्रदूशन सम्मंदित समुद्री आपदाओं में हम फर्स्ट रिस्पॉंडर रहे हैं पायरेसी को रोकने के लिए भारतिय नवसेना ने भारतिय नवसेना में दोजार आठ से हिंद महासागर में पैट्रोलिंग कर रही है भारत का वाइट सीपिंग इन्फरमेशन, फ्यूजन केंद्र हमारे छेत्र में साजा मेरिटाइम डॉमेन एवर्नेस बढ़ा रहा है सर्वे सपोर्ड को और समुदरी सुरक्षा में प्रस्रिक्षण भी दिया है हिंद महासागर में भारत की भूमी का एक नेट सिकुरिटी प्रोवाइडर के रूप में रही है चौथा सिधान हमें मेरिटाइम एनवार्मेंट और मेरिटाइम रिसॉर्सिस को संजो कर रखना होगा जैसा कि हम जानते हैं ओशन का क्लाइमेट क्लाइमेट पर सीधा इंपेक्ट होता है और इसलिए हमें अपने मेरिटाइम एनवार्मेंट को प्लास्टिक्स और ओल स्पिल्स जैसे प्रदूशन से मुक्त रखना होगा और ओवर फिशिंग और मेरिन पोचिंग के खिलाप साजा कदम उठाने होंगे साथी हमें ओशन साइंस में भी सरयोग बढ़ाना चाहिए भारत ने एक महत्वा कांक्षी डीप ओशन मिशन लॉंच किया है हमने सस्टनेबल फिशिंग को पोच्छान देने के लिए भी कई पहले ली है पांचवा से दान्त हमें रिस्पोंसिबल मेरिटाइम कनेक्टिविटी को पोच्छान देना चाहिए यह तो स्पस्ट है कि समुद्री व्यापार को बढ़ाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण आवशक है लेकिन ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर पोजेक्स के डेवलोप्मेंट में देशों की फिस्कल सस्टेनेबिलिटी और एपसर्प्शन केपिसिटी उसको भी ध्यान में रखना होगा इसके लिए हमें उचीत वैश्विक नॉम्स और स्टांडर्स बनाने चाहिए एक्सलेंसीस मुझे विश्वास है इन पाँच सिध्वांतों के आधार पर मेरिटाइम सिकुरिटी कोपरेशन इसका एक वैश्विक रोड में बन सकता है आज की ओपन डिवेट की उच्च और सक्रिय भागिदारी यह दिखाती है कि यह विशय सुरक्षा परिशत के सभी सदस्यों के लिए महत्वपून है इसके साथ मैं एक बार फिर आपकी उपस्तिति के लिए आपका आभार व्यक्त करता हूँ धन्यवाद